मोदी जैसा लीडर आज तक नहीं आया है। वो अपने लिए काम नहीं करता है, देश के लिए।
नहीं, रोजगार की आप बात करते हो, रोजगार कहाँ नहीं है? कौन व्यक्ति यहाँ पे भूखा मर रहा है हिंदुस्तान के अंदर? मुझे तो लगता है कोई भी इंसान भूखा नहीं है, सब मजे से खूब खा रहे हैं, पी रहे हैं मजे।
सम्राट अशोक के टाइम पे भी रोज़गार नहीं था, वहाँ भी बेकारी थी। ऐसा कोई भी नहीं है जो हंड्रेड परसेंट आपको रोज़गार दे सके।
से नहीं, कांग्रेस में वो अच्छे से बात करने वाला नेता कोई भी नहीं उधर।
कभी भारतीय जनता पार्टी ने कभी नहीं बोला।
तो सर विपक्ष विपक्ष में किसको देख रहे हैं?
विपक्ष तो कोई नजर ही नहीं आ रहा। विपक्ष तो नजर ही नहीं आ रहा।
विपक्ष कोई नहीं है, कहीं कोई विपक्ष विपक्ष नहीं है।
तो है ही नहीं।
सर क्या लगता है 2024 में किसकी सरकार?
मोदी।
मोदी। सर मोदी क्यों?
भारतीय जनता पार्टी।
मोदी जैसा लीडर आज तक नहीं आया है। वो अपने लिए काम नहीं करता है, देश के लिए। देश के लिए जी रहा है, देश के लिए मर रहा है।
सर क्या काम पसंद है आपको उनके?
हर एक काम।
सारे काम,
अब ये देख लीजिए आप, यहाँ पे क्या था,
कुछ नहीं था यहाँ पे।
ये जंगल में मंगल कर रखा उन्होंने। जहाँ भी जाइए, उत्तराखंड जाइए, पहले एक गाड़ी जाती थी, आजकल चार चार गाड़ियाँ एक लाइन में जा रही हैं। तो इससे बढ़िया विकास आपको क्या चाहिए?
लेकिन सर आरोपों को अगर देखें तो आरोप लग रहे हैं कि वो धर्म की राजनीति कर
आरोप तो लगाते ही रहेंगे। नहीं नहीं, धर्म की कोई राजनीति नहीं है। आज तक किसी मुसलमान ने शिकायत की है? आज तक किसी मुसलमान को मारा गया है? नहीं। जहाँ दो भाई हैं लड़ते ही हैं, लेकिन भारत में अभी हिंदू मुसलमान नहीं है।
जी सर आप क्या कहना चाहेंगे, किसकी सरकार बनती नजर आ रही है 2024?
भारतीय जनता पार्टी,
सर क्यों?
क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे काम किए हैं, बहुत अच्छे काम किए, इतना काम किसी ने भी नहीं किया आज तक। जी
सर कुछ काम बताइए।
मतलब काम तो बहुत सारे हैं दुनिया भर के। शौचालय बनवा दिए, दो ढाई लाख शौचालय बनवा दिए, गरीबों को मकान दे दिए, फ्री सिलेंडर दे दिए, अकाउंट
उज्ज्वला योजना है।
लेकिन लेकिन जो अ, बाकी अन्य पार्टीज के आरोप लगते हैं कि उन्होंने कुछ नहीं किया है, बेरोजगारी कर रखी है, महंगाई कर दी है, रोजगार पैदा नहीं कर रहे हैं।
अकाउंट खोल दिए बैंक में। उनके पास बात करने के लिए कोई मुद्दा नहीं है तो ऊट पटांग जो भी मर जाए वो बकवास कर देते हैं वो।
रोजगार कब था ये बताइए आप। रोजगार आदिकाल से रोजगार का रोना रो रहे हैं, ठीक है ना। सम्राट अशोक के टाइम पे भी रोजगार नहीं था, वहाँ भी बेकारी थी। ऐसा कोई भी नहीं है जो हंड्रेड परसेंट आपको रोजगार दे सके, ठीक है ना। फिर भी मोदी जी ने रास्ता दिखाया है, अपना काम करिए, अपना कमाइए, खाइए, ईमानदारी से रहिए।
rahulgandhi की bharatjodoyatra चली थी सर, जिसमें जनता ने उनको खूब सपोर्ट करा है, खूब उनको प्यार दिया है उनकी bharatjodoyatra में पूरा जब तक उनकी समापन हुई। क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्या लगता है कि टक्कर दे पाएगी बीजेपी?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। वो वो केवल एक भीड़ तंत्र है कुछ टाइम के लिए, उनके साथ फ़ोटो खिंचाना। आपने पहले भी देखा होगा यूपी में कितनी भीड़ हुआ करती थी, प्रियंका के साथ, राजीव के साथ, क्या हाल हुआ वहाँ। केवल भीड़ फ़ोटो खिंचाने के लिए जाती है उनके साथ, भीड़ भारतीय जन, भारत की जनता हमेशा काम की तरफ, ईमानदार आदमी की तरफ जाएगी, कभी भी हो।
नहीं, रोजगार की आप बात करते हो, रोजगार कहाँ नहीं है? कौन व्यक्ति यहाँ पे भूखा मर रहा है हिंदुस्तान के अंदर? मुझे तो लगता है कोई भी इंसान भूखा नहीं है, सब मज़े से खूब खा रहे हैं, पी रहे हैं, मजे। ये जो रोजगार रोजगार करते हैं ना, ये भारत सरकार गवर्नमेंट की नौकरी के लिए रोजगार करते हैं कि भारत सरकार की नौकरी मिल जाए, आराम से कुर्सी पे बैठ के हम कुर्सी तोड़ें और फ्री में तनख्वाह मिल जाए, बस। कोई भी दूसरा काम नहीं करना चाहता। लेकिन काम सब रोजगार से है। कौन व्यक्ति बिना रोजगार है? हमें तो कोई नज़र नहीं आता। किसी पूछो, हाँ, सब रोजगार कर रहे हैं।
सर हाल फिलहाल जी जी सर, हाल फिलहाल में अभी एक मुद्दा भी गरम गरमाया हुआ है कि जो मोदी जी हैं उनके पिताजी पर टिप्पणी की गई है, तो उस पर आपका क्या राय है?
ये तो बड़े गंदे व्यक्ति हैं, इनको तो अपने उसके पता नहीं है कि दूसरे
कोई भी कोई भी राजनीतिक पार्टी हो, हमारा कहना है कि किसी पे
गलत गलत भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए।
टीका टिप्पणी नहीं करनी चाहिए, खास करके उनके पेरेंट्स पे। आप उनकी राजनीति पे करिए, उनके काम पे करिए, उन पे करिए, लेकिन माँ बाप पे या उनके पेरेंट्स पे, परिवार पे कभी नहीं करना चाहिए। चाहे कांग्रेस हो, चाहे बीजेपी हो, चाहे और कोई भी पार्टी हो, किसी को भी एक दूसरे पे टीका टिप्पणी परिवारवाद पे नहीं करनी चाहिए।
ये ओछी राजनीति है, ये लोग ओछी राजनीति करते हैं। राजनीति करनी चाहिए स्वच्छ साफ। भारतीय जनता पार्टी का मुझे तो कोई सदस्य ऐसा नहीं लगता जो गलत बोलता हो। इनके राहुल गांधी की कांग्रेस पार्टी के प्रति या राहुल गांधी के प्रति कोई गलत बोलता हो, ऐसा हमें तो कोई नज़र नहीं आता। कभी भारतीय जनता पार्टी ने कभी नहीं बोला।
तो सर विपक्ष जी विपक्ष में किसको देख रहे हैं?
विपक्ष तो कोई नज़र ही नहीं आ रहा, विपक्ष तो नज़र ही नहीं आ रहा,
है नहीं विपक्ष तो विपक्ष कोई नहीं है, कहीं कोई विपक्ष विपक्ष नहीं है।
विपक्ष तो है ही नहीं।
विपक्ष नज़र ही नहीं आ रहा कहीं।
लेकिन सर कहीं ना कहीं विपक्ष का होना भी ज़रूरी होता है, तो क्या कोई भी नहीं दिख रहा है?
कुछ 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 परसेंटेज में, ज़्यादा नहीं, मेजोरिटी नहीं होनी चाहिए, माइनॉरिटी में रहे विपक्ष।
नहीं नहीं, जब जब विपक्ष कुछ विपक्ष कुछ
नहीं, विपक्ष तो तब होगा ना जब वो ऐसे काम करेगा विपक्ष में बैठने लायक हो। जब वो ऐसा काम ही नहीं कर रहे हैं कोई भी, ठीक है ना, सारे ही उल्टे सीधे काम कर रहे हैं, बयानबाजी कर रहे हैं, ऐसी ऐसी बयानबाजी कर रहे हैं जो उनको नहीं करनी चाहिए, तो जनता भी लाइक नहीं करेगी तो विपक्ष आएगा ही नहीं।
बैठने लायक काम करेगा तो फिर क्या फायदा उनका? विपक्ष में बैठने लायक ही नहीं रहेंगे वो।
एक टाइम ऐसा आएगी पाँच सौ की पाँच सौ सीटें बीजेपी ले जाएगी।
सर क्या लगता है 2024 में किसकी सरकार बनती नजर आ रही है?
मेरे को लग रहा है मोदी का सरकार आ जाएगा, कुछ देश के लिए अच्छा कर रहा है, अगर आर्मियों के लिए अच्छा कर रहा है, सब कुछ आगे कुछ फ्यूचर के लिए कुछ अच्छा सोच रहे, उसके लिए मोदी जी आ जाएगा हंड्रेड परसेंट।
जी तो सर अभी जो मोदी सरकार पे आपको इतना भरोसा है कि उन्होंने विकास किया है, तो अगर अगर वो रिपीट करती है, उनकी पार्टी अगर रिपीट करती है, वो जीतती है लोकसभा इलेक्शन, तो क्या लगता है कि कितने विकास की और संभावना है?
नहीं, वो तो अब बहुत अच्छे से काम चल रहा है ना, कुछ खेती ज़मीन वालों को कुछ बहुत काम कर रहा है, कुछ अच्छे से कुछ चल रहा है, उसका वजह से गरीब लोग को बहुत मदद कर रहा है, उसके लिए कुछ हो जाएगा। किसान वालों को बहुत अच्छा लग रहा है, अभी तो चल रहा है, उसके लिए कुछ अच्छा होता है, आ जाएगा मोदी सरकार तो ज़रूर आ जाएगा लग रहा है।
सर आपका क्या नाम है?
राजवीर।
जी सर क्या लगता है 2024 में कौन?
ज़्यादातर तो मोदी का ही है जी
क्यों सर मोदी क्यों?
क्योंकि काम कर रहा है देश में।
क्या काम पसंद है सर आपको मोदी के?
जो इसने इंडिया के लिए किया है वो कोई से मंत्री नहीं किया अभी।
सर आप बताइए क्या लगता है 2024 में कौन?
मोदी जी आएंगे।
मोदी क्यों?
बहुत काम किया उसने।
काम बताइए, मतलब जो आपको ज्यादा
तीन सौ सत्तर आता है, तीन तलाक किया है, बहुत राम मंदिर बना है, बहुत कुछ किया है उसने।
जो राहुल की भारत जोड़ो यात्रा चली थी उसे कितनी छवि वो सुधार पाए, क्या लगता है दे पाएंगे टक्कर?
वो कुछ नहीं कर पाएगा, वो कुछ नहीं कर पाएगा, कुछ नहीं कर सकता वो। 2024 में मोदी जी आएंगे, बीजेपी की सरकार बनने वाली है।
लेकिन जी, लेकिन आरोपों की बात करें तो वो उन पे आरोप लगते हैं कि अन्य पार्टी सारी निशाना साधती रहती कि वो बेरोजगारी फैला रहे हैं, उन्होंने कुछ रोजगार नहीं कर रखा।
कुछ नहीं कर रहा है, कुछ नहीं कर रहा है, कुछ नहीं कर रहा है वो।
जी, आप एक युवा हैं तो अपने उस पर जाइए, बताइए कि हाँ युवाओं के लिए क्या काम कर रहा है और क्या संभावना है विकास की,
बहुत कुछ किया, बहुत कुछ किया है, बहुत कुछ किया है वो।
और क्या लगता है कि अखिलेश यादव है, ममता बनर्जी हैं, सारे नेता इसमें लगे हुए हैं, कौन दे पाएगा टक्कर?
कोई नहीं दे पाएगा, बीजेपी की सरकार 2024 में बन जाएगी। ये विरोधी जितने भी विरोध कर सकता है, कुछ नहीं हो सकता उन लोग से।
मतलब आप चाहते हैं कि बीजेपी ही आए और वो ही रिपीट करे,
हाँ वही, हाँ वही आने वाला ही है
मिल के भी अगर टक्कर दे तो मोदी का सामने कोई आ नहीं सकता।
मोदी, हाँ।
मतलब कोई विपक्ष ही नहीं है।
पक्ष से नहीं, कांग्रेस में वो अच्छे से बात करने वाला नेता कोई भी नहीं उधर। क्यों मेन जो जो पुराना वाला कांग्रेस वाला था उसको कुछ वैल्यू नहीं उधर, उसके लिए कोई आगे नहीं आ रहा है। rahulgandhi को उतना ये नहीं, कुछ देश आगे बढ़ाना है, कुछ करना है, उसका अभी थोड़ा टाइम लगता है, अभी उसका टाइम नहीं, अभी नहीं, उसके लिए मोदी का सामने तो नहीं आएगा ये।